हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपनी चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव रहेंगे, सफलता अवश्य मिलेगी। आप सब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और लाइफ में आगे बढ़ते रहिए। अपना कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाते जाइए और हमेशा सफलता की ओर बढ़ने की कोशिश कीजिए। हंड्रेड परसेंट आपको सफलता मिलेगी। उतार चढ़ाव हमेशा लाइफ में आता है, बस समझिए क्यों स्ट्रगल है और स्ट्रगल को पार करना है और लाइफ में हर कुछ पाना है जो हमारी इच्छा होती है। अपना कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाते जाएँ, ठीक है डियर। तो चलिए डियर, यह है Candle Wax Reading, आप दोनों की Current Energy, आपके और आपके पार्टनर की Current Energy. मैं यहाँ देखना चाहती हूँ कि आपके पार्टनर आज मॉर्निंग में आप दोनों एक दूसरे के लिए क्या फील कर रहे थे, क्या महसूस कर रहे थे। तो चलिए डियर, कलेक्टिव रीडिंग है, सारे साइन के लोग देख सकते हैं, मेल हो, फीमेल हो, मैरिड हो, अनमैरिड हो, सब लोग देख सकते हैं। कलेक्टिव रीडिंग है इसलिए पॉजिटिव होकर सुनिएगा, ठीक है। कलेक्टिव रीडिंग है, पर्सनल रीडिंग नहीं है, ठीक है डियर। तो जितना रेजोनेट करे बाबू उतना ही रखो, बाकी को जाने दो। बट आप लोग अपना, अपने आप को बैलेंस में रखो, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाओ, ठीक है। और चलिए आपके पार्टनर की और आपकी एनर्जी में देखना चाहती हूँ कि आपके पार्टनर और आप एक दूसरे को क्या फील करते मॉर्निंग में, सुबह सुबह आप दोनों की करंट फीलिंग्स क्या थी। और मैं देखूँगी आगे भी डियर कि क्या कुछ चल रहा है उनके दिल और दिमाग में, ठीक है। प्रेजेंट में भी मॉर्निंग की एनर्जी और प्रेजेंट जो अभी चल रहा है उनके दिल और दिमाग में, आपके दिल और दिमाग में, ठीक है डियर। चलिए एंजल्स गाइड कीजिएगा, एंजल्स गाइड कीजिएगा। थोड़ी गले में खराश हो गई है डियर, सीजनली गला जुकाम हो गया है मेरा, बस मैं ठीक हो जाऊं। थोड़ा भारी आवाज सा लग रहा होगा आप लोग को। <clears throat> Fridge के पानी थोड़ा कम से कम पिया करें, मटके मंगा लिया करें फ्रिज के पानी से। देख रहे हो ना क्यों नहीं वैक्स गिर रहा है यूनिवर्स। हाँ गिरा डियर, गिरा गिरा गिरा। <clears throat> रात है बात की फिर वही रात है। रात में भी आपको मिस कर रहे थे डियर आपके पर्सन। डियर मैं यहाँ दोनों की एनर्जी देखूँ तो देखिए थ्री यहाँ जो वैक्स गिर रहा है, देखिए ये तो यहाँ पे सिचुएशन है कि थर्ड पार्टी है, ठीक है डियर। लेकिन आप दोनों सुबह सुबह एक दूसरे को बहुत मिस कर रहे थे, मेंटली और फिजिकली दोनों ही एक दूसरे को बहुत ज्यादा मिस कर रहे थे। आपको भी कमी फील हो रही थी, आपकी चाहत भी बढ़ रही थी आपके पर्सन को लेकर। फिजिकली आप बहुत मिस कर रहे थे, आज मॉर्निंग में भी तड़प भी रहे थे, काफी आप सोच भी रहे थे। ये एनर्जी है। यहाँ आपके पार्टनर मिरर कर रहे थे डियर, तड़प रहे थे, उनको भी आपसे फिजिकल डिजायर की जरूरत हो रही थी और ये पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं डियर। यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि आप फिर भी बहुत ज्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हो। अगर आपसे नो कांटेक्ट है मैं देख रही हूँ कि कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हो कि किसी तरह आपके पार्टनर एक बार एक बार आपसे कॉल मैसेज कर ले, उनसे बात कर ले। आप खुद पे कंट्रोल तो कर रहे हो डियर, ऐसा नहीं है, कंट्रोल भी कर रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इमोशनली आप सुबह अपने पार्टनर को मिस कर रहे थे, मेंटली फिजिकली। तो कहीं ना कहीं पास्ट को लेकर आप भी सोच रहे थे और आपके पार्टनर भी सोच रहे थे। पहले जिस एनर्जी में आप दोनों थे पास्ट में, जितना प्यार की, जितने क्लोज थे, आप दोनों एक दूसरे को यहाँ मिस कर रहे थे और दोनों इस एनर्जी में थे डियर, ठीक है। लेकिन जो आप सोच रहे हो आपके पार्टनर भी सोच रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे दोनों की तरफ है, बेचैनी है, दोनों को फिजिकल अट्रैक्शन बहुत हो रहा था सुबह मॉर्निंग में भी डियर। ऐसा नहीं है आपके पार्टनर अभी भी ये एनर्जी में है, ठीक है। बट ये आप पर नजर इसलिए रख रहे हैं डियर कि इन्हें लग रहा है ना कि आप चेंज हो चुके हो, ठीक है। मतलब आप चेंज हो चुके हो कि आप में इतना बदलाव कैसे आया है, आप वो पैम्पर वो प्यार क्यों नहीं कर रहे हो, ठीक है। ये पर्सन आपको लेकर बहुत सोच भी रहे करंट एनर्जी में, और ये मिस, यहाँ पे मिसिंग एनर्जी है बहुत ज्यादा तो फिजिकली डियर, ठीक है। लेकिन ये पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं और आपको मनाना चाहते हैं, थोड़ा सा सॉरी फील कर रहे हैं। मुझे लग रहा है डियर कि किसी के पार्टनर की थोड़ी हेल्थ इशू भी मुझे दिख रही है, डिस्टर्ब है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये दूरियों को खत्म करना चाहते हैं, ठीक है। खुशी नहीं मिल रही है उन्हें, बिल्कुल शांति नहीं मिल रही है। आपके सपने भी आपके पार्टनर देख रहे हैं और आप भी देख रहे हो। कभी-कभी जैसे आपकी तरफ बढ़ती है, आपके पार्टनर की भी तरफ बढ़ती है, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ देख रहे हैं डियर कि आपके और आपके पार्टनर को दोनों के एक दूसरे के लिए फिजिकल अट्रैक्शन बहुत हुआ और करंट में आप बहुत ज्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं और आपके पार्टनर आपसे बात करना चाहते हैं। कुछ के पार्टनर आपसे आज बात करते हैं, पूरे दिन में आज किसी समय भी आपके पर्सन आपकी तरफ बात कर सकते हैं और इजहार कर सकते हैं और हो सकता है कि आपसे मिलने की भी बात करे डियर, ठीक है। यहाँ पे सॉरी फील जरूर कर रहे हैं, माफी मांगना चाहते हैं और आपको समझा सकते हैं बातों बातों में, मुझे वक्त दो, टाइम दो, मैं तुम्हें कमिटमेंट दूंगा, ऐसे कर कर आपके पर्सन मना सकते हैं, ठीक है। कुछ लोग बिल्कुल नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में है तो यहाँ आपके पर्सन देखिए है, प्रेशर बर्डन है उनके ऊपर, कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है, गुस्से पे कंट्रोल कर रहे हैं, जबकि हो सकता है आपके पार्टनर के लाइफ में उनको ट्रिगर किया जा रहा है, ठीक है। जैसे भी हो, पेरेंट्स से हो, फैमिली से हो, कहीं ना कहीं इन्हें ट्रिगर भी किया जा रहा है आपके रिश्ते को लेकर डियर। लेकिन फिर भी ये पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं क्योंकि ये खुद को कंट्रोल तो कर रहे हैं डियर, ये दूरियों को कम करना चाहते हैं, एक नई शुरुआत चाहते हैं डियर। लेकिन इस रिश्ते में मैं देख रही हूँ क्या हो रहा है, अगर नो कांटेक्ट में दोनों एक दूसरे को स्पाइक कर रहे हो, बट ये डियर कहीं ना कहीं कंफ्यूज्ड आप दोनों इस रिश्ते में, ठीक है, बहुत ज्यादा कंफ्यूज्ड हो। लेकिन फिर भी डियर आपकी एनर्जी है कि आपके अंदर एक बेचैनी एक तरफ है, बस ऐसा लग रहा है कि मेरे पर्सन मुझे एक बार तो बात कर ले, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी, एक बार तो बात कर ले। आपने रातों में भी करवटे बदले हैं, तरपे हो डियर।
सुबह मॉर्निंग में भी आपने बहुत मैनिफेस्ट किया है क्योंकि आपको ऐसा फील हो रहा है। तो आप अपने पार्टनर की भी एनर्जी पिक कर रहे हो और दोनों ही मिरर कर रहे हो, ठीक है? बहुत मिस कर रहे हैं। देखिए, आपके पर्सन और आप दोनों ही गॉड से प्रेयर कर रहे हो, लेकिन उनको ईगो है और आप इमोशनल हो, तो कहीं ना कहीं इसकी फाइटिंग चल रही है डियर। जबकि ये पर्सन आप पर बहुत नजर रख रहे हैं और यहाँ पे मुझे रख रहा है डियर कि आपके पर्सन बहुत सोच रहे हैं कि सारे झगड़े को खत्म करना चाहिए और नई शुरुआत करनी चाहिए, ठीक है? ये पर्सन आपके सोच रहे हैं डियर, लेकिन देखिए शुरुआत तो चाहते हैं, लेकिन फिर भी मैं बोल दूं डियर कि उतार चढ़ाव की एनर्जी है, ठीक है? अभी भी उतार चढ़ाव की एनर्जी है, लेकिन हो सकता है डियर कि आपके पहनावे से, आपके लाइफ स्टाइल से, आपके काम से, आपके जॉब से हो सकता है आप में बहुत ऐसी खूबियां हो जिससे आपके पर्सन बहुत खुश होते हैं, बट एक अंदर से डर भी है डियर कि आपके बदलने की वजह क्या है, ठीक है डियर। और इन बातों को लेकर ये बहुत डरने लगते हैं डियर। आप हो सकता है एक साथ जॉब भी करते हो डियर, ठीक है, ऐसा भी मुझे दिख रहा है। और नहीं भी करते हो तो सोशल मीडिया पे आप लोग एक दूसरे से मिले हो या पार्टी में मिले हो या ट्रैवल में मिले हो, ऐसी मुझे एनर्जी दिख रही है। उन बातों को आप भी कुछ याद करो, आपसे ज्यादा आपके पार्टनर याद कर रहे हैं। देखिए डियर, तीसरा आदमी तो है लेकिन ये बंधा हुआ फील कर रहे हैं, लेकिन ये सिर्फ ये सोच रहे हैं कि आप मतलब जो हो वो शायद वो चीज किसी में नहीं है। और देखिए आप उनकी लक ये मानते हैं और लाइफ टाइम के लिए आपको अपना बनाना चाहते हैं, सही है। लेकिन यहाँ पे ये पर्सन ना कुछ सोच रहा है सोसाइटी, समाज, पेरेंट्स को लेकर, क्योंकि इनका डिवाइनिंग टाइम अभी नहीं आया है डियर, ठीक है, इसलिए भी उतार चढ़ाव की एनर्जी है। बट ये आपके लिए सोच रहे हैं लेकिन गुस्से पे कंट्रोल कर रहे हैं। आपकी नाराजगी जायज है और ये कहना चाहते हैं कि तुम्हारा हक भी है गुस्सा होना, क्योंकि इनका प्यार उमड़ रहा है आपके लिए, अट्रैक्शन भी हो रहा है। तो डियर अगर आप अट्रैक्शन फील कर रहे हो, फिजिकल अट्रैक्शन बहुत हो रहा है, रात में हो, मॉर्निंग में हो, कभी भी, तो ये आप अपने पार्टनर की एनर्जी भी पिक कर रहे हो। और जितना आप सोच रहे हो पास्ट को लेकर, ये आपके पर्सन भी सोच रहे हैं। आप जितना मैनिफेस्ट करो इतना ये भी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, जितना आप इन पे नजर रख रहे हो आप पर नजर रख रहे हैं। देखिए प्रेयर दोनों तरफ से हो रहा है, ठीक है। आप आपके पार्टनर आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ये, ये देखिए डियर, ये चाहते हैं कि सब कुछ ठीक हो, क्योंकि आपके बात ना करने से इनकी लाइफ उलझी हुई है, ठीक है। और ये सब कुछ सुलझाना चाहते हैं, एक्शन लेना चाहते हैं, लेकिन न्यू बिगनिंग चाह रहे हैं डियर, ठीक है। और हो सकता है आपको मना भी सकते हैं क्योंकि इनकी तरफ बहुत बढ़ रही है, ये थका हुआ सा महसूस कर रहे हैं, थोड़ा सा टेंशन ले रहे हैं डियर, थोड़ा सा साइड की भी एनर्जी है, कब तक ऐसा चलेगा ये आपके पर्सन सोच रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं है। ये खुलकर आपको बोलते नहीं है डियर कि हाँ उन्होंने आपके साथ गलतियां की है, ये गिनती नहीं कराना चाहते हैं, बट ये महसूस कर रहे हैं, ठीक है। और ये चाहते हैं आपके क्लोज आना, ठीक है।
मुझे बहुत लोग की रियूनियन होती दिखाई तो दी है डियर, कुछ लोग की हुई भी है, कुछ लोग बहुत क्लोज भी आए हो, बहुत लोग एक दूसरे से करीब भी आए हो आप लोग, मुझे ये भी दिख रहा है। बहुत पार्टनर आपके क्लोज आए हैं, फ़िज़िकल मैं देखी हूँ, बहुत लोग को हुआ भी है, ठीक है। और आने वाले टाइम में आपके पर्सन हो सकता है कि आपके पर्सन इस बात को लेकर आपके तरफ़ बढ़े डियर, क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा आपको लेकर फीलिंग्स हो रही है। कंट्रोल तो कर रहे हैं डियर, लेकिन नहीं हो पा रहा है। डियर, ये आप मिरर कर रहे हो अपने पार्टनर की एनर्जी। देखना कभी कभी आपकी एनर्जी में उतार चढ़ाव, कभी गुस्सा, कभी बहुत प्यार, कभी अट्रैक्शन, कभी फ़िज़िकल अट्रैक्शन, ऐसा कुछ आप महसूस करोगे तो ये आपके पार्टनर की एनर्जी होगी डियर। ये एहसास उनको हो रहा है। देखो, सबसे बड़ी बात कि इस रिश्ते में आप दोनों कंफ्यूज हो, बट बट ये आपके पर्सन जो हैं आप पर नज़र रख रहे हैं, ठीक है? झगड़े को खत्म करना चाहते हैं, आपके साथ जो भी उन्होंने गलतियाँ की हैं, अंदर ही अंदर वो गिल्ट में है। और डियर जो भी है, देखिए अगर किसी के अंडर में है जो इनको मैनिपुलेट कर रहा है, ठीक है, देखिए सब कुछ देख रहे हैं, लेकिन इनके हाथ में अभी कुछ भी नहीं है। ये आपसे वक्त मांग सकते हैं, टाइम मांग सकते हैं और ये बोल सकते हैं मैं सही टाइम पर सब कुछ ठीक कर दूँगा या कर दूँगी। बट ये पर्सन के लाइफ में और भी फ्रेंड है, ठीक है, इस पर्सन के लाइफ में और भी फ्रेंड है जहाँ ये बातें करते हैं, ठीक है, आपके अलावा भी करते हैं, लेकिन आपकी एनर्जी अलग है, आपका प्यार अलग है, आपका पैम्पर अलग है। सिर्फ़ यही देख रहे हैं डियर, आप पर नज़र रख रहे हैं कि आप बदल कैसे गए हो, ठीक है। लेकिन हो सकता है आप खूबसूरत सा ड्रेस पहनते हो, ठीक है, आप आपकी लाइफ स्टाइल अच्छी है, ठीक है, दोनों में से कोई एक अच्छी घर से, अच्छे फैमिली से बिलोंग करते हो, अच्छी सोसाइटी में नेम फेम है, अच्छे पैसे वाले हो सकते हैं, ठीक है। तो मुझे लग आप या आपके पार्टनर हो सकते हैं जहाँ की पैसे बहुत अहमियत है, नेम फेम बहुत अहमियत है, जिससे हो सकता है पैसे सोसाइटी समाज की वजह से आपके पार्टनर या आप उनके करीब नहीं जा पा रहे या मैरिज नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। जबकि ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट कर रहा है, लेकिन ये सिर्फ़ आपसे वक्त मांगना चाहता है, टाइम मांगना चाहता है, मेल हो फीमेल हो डियर, जैसे भी ले लो, ये पर्सन आपसे न्यू शुरुआत चाह रहा है, ठीक है। मेल भी हो सकती है, फीमेल भी हो सकते हैं। देखिए डियर, हेल्प, ये किसी से हेल्प भी ले रहे हैं, ठीक है, फ्रेंड हो या फिर आपके लिए गाइडेंस ले रहे हो, ऐसी भी एनर्जी है, ठीक है, क्योंकि उनके दिल और दिमाग में बहुत सारे सवाल जवाब चल रहे हैं आपको लेकर, क्योंकि आप पहले ऐसे नहीं थे, ठीक है, आप पहले ऐसे नहीं थे, अब ऐसे कैसे हो गए। ये पर्सन काफी इस बात को लेकर सोच रहे हैं डियर, ठीक है डियर। मैं साइन मुझे दिख रहा है डियर, आपके पार्टनर सेजिटेरियस हो सकते हैं, ठीक है, कैप्रिकॉन हो सकते हैं, लियो हो सकते हैं, कैंसर हो सकते हैं, टॉरेस हो सकते हैं, स्कॉर्पियो, लिब्रा, वर्गो। मुझे ये इंट्यूशन से बहुत ही पावरफुल आप लोग के पार्टनर के आपके साइन दिख रहे हैं डियर, ठीक है।
देखिए, इनकी तरफ बढ़ती है, ठीक है। अगर आपके पार्टनर किसी से भी फिजिकली ज्यादा अट्रैक्ट है तो कहीं ना कहीं वहां से ये दूरियां बना रहे हैं डियर, ठीक है। उनके क्लोज अब नहीं जाना चाहते हैं, आपकी जरूरत फील कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि मुझे लग रहा है डियर कि आपके पार्टनर बहुत जल्द आपके तरफ एक्शन लेंगे, ठीक है। और ये आपको खुलकर बोलेंगे मुझे वक्त दो, टाइम दो, मैं सब कुछ ठीक करने वाला हूँ। इनके दिल और दिमाग में चल रहा है डियर कि मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा और ये आपके क्लोज आना चाहते हैं डियर, ठीक है। गुस्से की एनर्जी थोड़ी थोड़ी तो मुझे दिख रही है, थोड़ी सी अकेलापन आपके पर्सन में है, आपको स्पाइक कर रहे हैं, आपको ढूंढ रहे हैं। हो सकता है डियर कि आपकी अच्छी पर्सनालिटी हो, आपको बहुत लोग तारीफ करते हो, हो सकता है आपसे बहुत लोग जेलसी फील करते हो, आपके लाइफ स्टाइल से, आपकी खूबसूरती से आप इतना स्मार्ट हो तो आपसे कोई ना कोई जेलसी फील करता है, या फ्रेंड सर्किल में हो सकता है आपके मुंह के ऊपर तारीफ कर रहे हैं और पीठ पीछे आपकी बुराइयां भी कर रहे हैं, ठीक है। ऐसी भी एनर्जी मेरे कुछ व्यूवर्स की है। कहीं भी हो, फ्रेंड हो, जॉब जहां करते हो, कहीं भी हो, या थ-, आपके थर्ड पार्टी कोई भी हो, आपके खिलाफ कुछ ना कुछ साजिश रच रहे हैं, तो कुछ ना कुछ यहाँ मैं देख रही हूँ आपके खिलाफ साजिश रच गॉसिप हो रही है डियर आपके खिलाफ, ठीक है। और कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आपके पार्टनर के कान में भी जा रहे है, जिससे उन्हें गुस्सा भी आता है और सोचते भी है डियर कि आपने सिर्फ उनसे ही प्यार किया है, उनसे ही फिजिकल हुए, फिर आपको लोग बदनाम क्यों कर रहे हैं, ठीक है। आपकी स्मार्टनेस, आप, स्मार्टनेस, आपकी पर्सनालिटी, आपकी खूबसूरती से लोग जल भी रहे डियर। झूठ में आपको इल्जाम लगा रहे हैं, आपके खिलाफ कुछ ना कुछ साजिश रच रहे हैं, ठीक है। क्योंकि आप जितना आगे बढ़ रहे हो, सक्सेस की ओर बढ़ रहे हो, तो लोग आपको बदनाम भी कर रहे हैं, ठीक है। पीठ पीछे गॉसिप भी हो रही है डियर, ठीक है। मैं यहाँ देख रही हूँ कि पीठ पीछे गॉसिप भी हो रही है और आपके खिलाफ कुछ ना कुछ साजिश रची जा रही है डियर, मैं ऐसा देख पा रही हूँ, ठीक है। देखिए, सब कुछ ठीक करना चाहते हैं, ठीक है, एक्शन लेना चाहते हैं, कुछ शेयर करना चाहते हैं, कमिटमेंट की बात कर सकते हैं, मुझे ऐसा दिख रहा है। और कुछ हो सकता है प्यार की बातें भी कर सकते हैं और ये कह सकते हैं मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ, मुझे वक्त दो, मुझे टाइम दो, तुम्हारे साथ मिलना है। ऐसी एनर्जी आपके पार्टनर की है, क्योंकि मैं देख रही हूँ कि आपके खिलाफ जो भी गॉसिप हो रही है ये गलत हो रहा है डियर। मैं जानती हूँ कि आप कितना खूबसूरत हो, अंदर से आप ऊपर की तो छोड़ो, आप अंदर से जितनी खूबसूरत हो, जितनी टैलेंटेड हो, ये किसी को बर्दाश्त नहीं हो रहा है डियर, ठीक है। और आपके खिलाफ गॉसिप हो रही है, वो भी निगेटिव गंदी बातें, ठीक है। जो भी हो आपके खिलाफ साजिश रची जा रही है। ये फ्रेंड सर्किल में भी हो सकती है, आसपास के लोग भी हो सकते हैं, आपके पार्टनर के लाइफ में भी कुछ लोग हो सकते हैं, या फिर जो कभी क-, करीब कभी आपके साथ फ्रेंड सर्किल थे, अभी नो कांटेक्ट में है, वो भी आपके खिलाफ कुछ साजिश रच रहा है या रच रही है, जो कि आपके खिलाफ गंदा है, ठीक है। हो सकता है आपको बदनाम किया जा रहा है, किसी न किसी तरह से आपको बदनाम किया जा रहा है, तो ये गलत है। इसलिए मैं बोलूंगी कि जो भी हो अपने इष्ट का हेल्प लीजिए, अपने गॉड का हेल्प लीजिए, जो भी धर्म के हैं आप उस अपने गॉड से हेल्प लीजिए और जस्टिस की बात कीजिए, ठीक है। आपको यहाँ कलंकित किया जा रहा है, आपको बदनाम किया जा रहा है, अगर आप हस्बैंड वाइफ हो तो कोई ना कुछ आप लोग को अलग किया जा रहा है और कुछ ना कुछ प्रॉब्लम क्रिएट किया जा रहा है जिससे आप लोग एक ना हो, ठीक है। अगर आपके पार्टनर मैरिड हैं, आप भी मैरिड हो या अनमैरिड हो, कुछ भी हो डियर, मैं यहाँ देख रही हूँ कि आपके खिलाफ साजिश रची जा रही है, आपको बदनाम किया जा रहा है, गॉसिप हो रहा है आपके खिलाफ, बदनाम करने की साजिश चल रही है, लेकिन कुछ ना कुछ आपके लाइफ में बदलाव भी आ रहा है जो कि आपको देखना है, गौर करना है, पॉजिटिव रहना है, क्योंकि बदलाव आ रहा है जो कि पॉजिटिव है। यहाँ आपको एंजल्स की तरफ से गाइडेंस मिल रहा है, ये मैं नहीं बोल रही हूँ, यूनिवर्स जो आपकी शक्ति है, जो भी आपके गॉड है, जो भी इष्ट है, समझिए कि वो बोल रहे हैं, या फिर आप शिव, शिव की पूजा हो या फिर हनुमान मतलब बाबा बजरंगबली की हो, कृष्ण गोविंद की हो, या फिर आप कोई और धर्म के हो, ठीक है, कोई काली माँ है, काली माँ की पूजा करता है, जो भी इष्ट आपके, आपको वो संदेश दे रहे हैं। इतना आप याद रखना, उस चीज को फॉलो कीजिए और अपने इष्ट से हेल्प मांगिए, ठीक है। आपको हार नहीं माना, क्योंकि मेरा इंट्यूशन तभी बोला डियर जब मैं ये वीडियो बना रही थी, ठीक है। फर्स्ट टाइम में ही मैंने बोला, मेरा इंट्यूशन बोल रहा था, मुझे ये बोलना था क्योंकि मुझे ऐसी एनर्जी पिक हो रही थी। तो जो भी आपके इष्ट है उनसे हेल्प लीजिए, ठीक है। और आपके खिलाफ जो भी साजिश रच रहा है, जो भी आपके खिलाफ गंदा गंदा आपके खिलाफ कोई भी बातें फैला रहा है, बस जस्टिस मांगिए, ठीक है। मैं मेरे बहुत व्यूवर्स अभी देख रहे हैं इस एनर्जी में है, ठीक है। ढूंढो अपने आप को, अपनी हीलिंग करो, सेल्फ लव करो और यूनिवर्स एंजल्स गॉड को बात करो और जस्टिस मांगो, ठीक है। अर्थ मदर को हीलिंग सेंड कीजिए, यूनिवर्स में अच्छी वाइब्रेशन दीजिए, मेडिटेशन कीजिए, अपनी पहचान बनाइए, ठीक है डियर। मेरे बहुत व्यूवर्स की इस बात की जरूरत हो रही है, क्योंकि मुझे ये एनर्जी जो पिक हो रही है ना, वो कोई भी इंसान अच्छा नहीं कर रहा है, ये अपने बैड कर्मा क्रिएट कर रहा है, लेकिन आपको अपने ऊपर बैलेंस करना है, उसके खिलाफ गंदा नहीं बोलना है, अशब्द नहीं बोलना है, बस खुद को सरेंडर कर देना है और अपने गॉड से, अपने इष्ट से, आप जो भी धर्म के हो वहां बात कीजिए, दिल से उनको सरेंडर कीजिए और बोलिए मुझे इंसाफ चाहिए, मुझे जस्टिस चाहिए। जबकि मैं जानती हूँ आप बहुत खूबसूरत हो, लेकिन मेरे व्यूवर्स मैं बोलना चाहूंगी कि जो आप मेरे व्यूवर्स अपने पार्टनर को गंदी गालियां कमेंट में लिखते हो, ये मत करना, क्योंकि वो आगे चले जाएंगे, रोओगे आप बाबू, क्योंकि ये आपके ऊपर बुरा प्रभाव होता है, क्योंकि ये कर्मा है। आप जो दोगे उससे कई गुना आप पाओगे, जैसा दोगे वैसा कई मल्टीप्लाई करके आपको मिलती है। इसलिए गालियां मत लिखो, वो अपना कर्मा है, आज ना कल नहीं, आज कल परसों, कभी ना कभी तो उसे उस जगह से गुजरनी ही पड़ेगी जो आपको उन्होंने दिया है। इसलिए खुद के लिए जीना सीखिए, जस्टिस मांगिए और सेल्फ लव कीजिए, सेल्फ हीलिंग कीजिए डियर। चलिए, तो ये थी आपके पार्टनर की और आपकी Current Energy। प्यार बहुत है, अनकंडीशनल लव है, एक दूसरे को मिस कर रहे हो, लेकिन अपने ऊपर भी काम करना है डियर। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बेल आइकन ज़रूर दबाएँ dear. God bless you and thank you.